हेलो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही खट्टी मीठी इमली की चटपटी चटनी बनाएँगे और ये बहुत आसानी से आप कभी भी बना सकते हैं और इसको दो महीने तक स्टोर भी करके रखा जा सकता है, ये ख़राब नहीं होती। आइए देखिए हम इस, हमें इसके लिए क्या चाहिए। ये 200 ग्राम मैंने इमली ली है, पैकेट में जो आती है, और इसको मैंने पानी में भिगो दिया था। आधा घंटा पहले आप इसको भिगो दीजिए, गर्म पानी डाल ले तो ज़्यादा अच्छा है। फिर एक बड़े बॉल में हम इसको ट्रांसफ़र करेंगे और हाथों से मसल मसल कर हम इसका गूदा अलग कर लेंगे और इसको सारे जो बीज हैं वो हम निकाल लेंगे। और ऐसे ही हमारा, हमें इसका पल्प अलग कर लेना है और फिर हम एक छलनी पर इसको डालकर छान लेंगे, इससे कि जो इसमें रेशे होंगे वो निकल जाएँगे और हमारी इमली नीचे आ जाएगी। फिर से हम उसमें जो हमारे ऊपर पल्प निकला था उसमें हम पानी डालकर फिर से हाथों से मसलकर हमें इसको फिर से छान लेना है, क्योंकि हमें फेंकना कुछ भी नहीं है, हमें सभी इस्तेमाल कर लेना है। और ऊपर जो इमली के बचेगी उसको आप सांभर वगैरह में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको फिर से हम छलनी पर छान लेंगे और उसी बर्तन में छान लेंगे जिसमें हमें इसको बनानी है। इसको फिर हम गैस पर चढ़ाएँगे और थोड़ा सा पानी भी हम इसमें ऐड कर देंगे। ये दो कप के लगभग पानी है और इसको हम गैस पर रखकर फिर हम इसमें मसाले डालेंगे। एक चम्मच काला नमक का मैंने डाला है, आप सफ़ेद नमक भी डाल सकते हैं। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डालेंगे और इसको थोड़ा सा हम चलाएँगे, इसमें ज़्यादा मसाले नहीं जाएँगे। और फिर जितनी हमारी इमली है 200 ग्राम ही मैंने ये गुड़ लिया है, उतना ही हमें गुड़ डालना है। आप इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। एक चम्मच सौंठ पाउडर डालेंगे, अदरक का पाउडर जो आता है, और एक चम्मच ये हमने जो कुटी हुई लाल मिर्च होती है वो डाली है। आप पिसी हुई लाल मिर्च भी ज़्यादा डाल सकते हैं। फिर हम इसको चलाएँगे और इसको उबलने देंगे। फिर हम इसमें एक चम्मच मैंने चीनी की भी डाली है, इससे हमारी इमली का बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और इसको हमें पका लेना है जब तक कि ये गाढ़ी ना हो जाए। 10 से 15 मिनट हम इसको पकाएँगे जब तक ये गाढ़ी ना हो। आप अपने हिसाब से इसको गाढ़ा या पतला कर सकते हैं जितना आप चाहते हैं। और इसको फिर ऐसे ही हमें हाई फ्लेम पर पकाना है और आप इसको चलाते रहेंगे। देखिए हमारी चटनी बनकर तैयार है, ये ठंडी होकर गाढ़ी हो जाएगी। अब मैं इसको आपको सर्व करके भी दिखाती हूँ। अभी ये थोड़ा पतली है क्योंकि ये गर्म है। और इसको हम किसी भी चाट, पकौड़ी, समोसा किसी के भी साथ खा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप इसको फ्रीज में रखेंगे ये दो महीने तक ख़राब नहीं होगी। अगर फ्रीज़र में रखेंगे तो ये सालों साल भी ख़राब नहीं होगी, ये बहुत दिन तक चलती है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक पसंद आती हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए।
अगर आपको मेरी रेसिपीज़।
रेसिपी देखने के लिए आप सबका शुक्रिया।